नमस्कार, आपका बहुत स्वागत है और आप देख रहे हैं Prathamesh Jyotish channel. आज की वीडियो में हम बात करेंगे मिथुन राशि के दिसंबर के महीने की। दिसंबर का महीना आपके लिए क्या लेकर आया है? आपका पारिवारिक जीवन, स्वास्थ्य जीवन, आर्थिक जीवन और प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, इन सभी विषयों को लेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल Prathamesh Jyotish को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिए। नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि हर वीडियो सबसे पहले आपको प्राप्त हो। अब हम बात करेंगे मिथुन राशि के दिसंबर के महीने की पारिवारिक जीवन की। तो आपके लिए महीना शुभ संकेत लेकर आया है। परिवार में आपसी रिश्ते और अधिक मजबूत होंगे। पूरे परिवार का आपको सहयोग मिलेगा और माता-पिता का आशीर्वाद भी आप पर बना रहेगा। इस दौरान आपकी अपने पुराने मित्रों से बातचीत भी हो सकती है, जिससे आपका मन आनंदित रहेगा। यदि आपके घर में कोई विदेश में पढ़ाई करने या नौकरी करने जाने का प्रयास कर रहा है तो इस महीने उसका योग भी बन रहा है। साथ ही महीने के मध्य में घर में फंक्शन भी हो सकता है, जिससे परिवार के सभी लोग सम्मिलित होंगे। अगर मिथुन राशि के व्यापार और नौकरी की बात की जाए तो आर्थिक दृष्टि से ये महीना आपके लिए कुछ अप्रत्याशित परिणाम लेकर आएगा। इस दौरान इसमें कुछ ऊंच नीच होने की संभावना भी बनती है। आप ज़्यादा चिंता ना करें और बेफिक्र होकर अपने व्यापार पर ध्यान दें। बाजार में आपके स्वभाव के कारण आपकी छवि पॉजिटिव बनेगी तथा सभी आपसे प्रसन्न रहेंगे। राजनीति से संबंध रखने वाले व्यक्तियों का इस महीना किसी से चुनौती मिल सकती है, जिससे कि उन्हें एक नया अनुभव भी मिलेगा और तनाव भी होगा। नौकरी कर रहे लोगों के लिए पुरानी समस्याएं समाप्त होंगी तथा काम का बोझ भी कम होगा। अगर मिथुन राशि के शिक्षा और करियर की बात की जाए तो परीक्षा का तनाव आप पर हावी हो सकता है। ऐसे में पढ़ाई को लेकर आप तनाव में आ सकते हैं। किसी प्रकार के तनाव को लेने की बजाय मन को शांत रखें और ज़्यादा अच्छे परिणाम इससे आपको मिलेंगे। इंजीनियरिंग के छात्र अपने सहपाठियों की किसी बात से निराश हो सकते हैं तथा उन्हें अपने प्रोजेक्ट इत्यादि में समस्याएं आ सकती हैं। जो परीक्षार्थी सरकारी परीक्षा की तैयारी में लगे हैं उन्हें इस महीने सफलता मिलेगी तथा किसी के द्वारा उचित मार्गदर्शन भी मिलेगा, जो कि भविष्य में उनके लिए सहायक सिद्ध होगा। अगर आपकी लव लाइफ की बात करें तो मिथुन राशि वालों के लिए महीने की शुरुआत में आप अपने पार्टनर के साथ रोमांस के मूड में रहेंगे और दोनों के बीच संबंधों में घनिष्ठता आएगी। परिवार में दोनों के प्रेम की मिसालें दी जाएंगी तथा आप भी एक दूसरे की भली भांति समझने का प्रयास करेंगे। और अगर आप अविवाहित हैं और किसी से प्रेम करते हैं तो ये महीने उसे बताने के लिए अनुकूल है। ऐसे में उनसे खुलकर बात करें और अपने मन की बात कह दें। यदि कहीं आपके विवाह की बात चल रही है तो आप इस महीने आगे बढ़कर सामने वाले को अपना प्रस्ताव देंगे। साथ ही आपको अपने ननिहाल पक्ष से किसी के विवाह का प्रस्ताव भी आ सकता है। अगर दिसंबर के महीने में आपकी हेल्थ की बात की जाए तो महीने का दूसरा सप्ताह अत्यधिक महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस दौरान आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। काम का बोझ तो इतना नहीं होगा, लेकिन कुछ अन्य चिंताएं आपको घेरे रह सकती हैं। ऐसे में मानसिक दबाव बढ़ने की भी आशंका है। हालांकि तीसरा सप्ताह आते आते स्थितियां आपके पक्ष में हो जाएंगी और आप पहले से ज़्यादा स्वस्थ महसूस करेंगे। ऐसे में सुबह या शाम का समय व्यायाम करने की आदत डालें, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर आपके लकी नंबर की बात करें तो दिसंबर में आपका लकी अंक छः रहेगा और लकी कलर की बात करें तो आपका लकी कलर मैरून रहेगा। इसलिए मैरून रंग और छः अंक को इस महीने आपको अधिक से अधिक प्राथमिकता देनी चाहिए। अगर वीडियो आपको पसंद आए, उपयोगी लगे तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अब मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।